नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। बिहार में नीतीश कैबिनेट का हुआ विस्तार, आरजेडी की भूमिका दमदार, कुल इकतीस मंत्रियों ने ली शपथ। बिहार सरकार में विभागों का भी हुआ बंटवारा। Kashmir में फिर टारगेट किलिंग, सेब के बागान में दो पंडित भाइयों पर आतंकियों ने बरसाई गोलियां, एक की हुई मौत। Anubrata Mandal की बेटी सुकन्या सीबीआई की रडार पर, बेटी के नाम पर जमीन के छह कागजात। इधर Anubrata Mandal के समर्थन में उतरी ममता बनर्जी। गुजरात के भरूच में एक हज़ार छब्बीस करोड़ की पाँच सौ तेरह किलो ड्रग्स बरामद, एक महिला समेत सात आरोपी गिरफ्तार। Sri Lanka पहुंचा चीन का खुफिया जहाज, जासूसी जहाज की एंट्री पर उठे सवाल, भारत ने भी जताई थी चिंता। आज की सबसे पहली खबर बिहार में बनी नई महागठबंधन सरकार से जुड़ी। आज नीतीश तेजस्वी सरकार का पहला कैबिनेट विस्तार हुआ, जिसमें कुल इकतीस विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली। आरजेडी के सोलह, जेडीयू के ग्यारह, कांग्रेस के दो, हमको एक और एक निर्दलीय विधायक को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। साथ ही आज ही मंत्रियों के विभागों का भी बंटवारा कर दिया गया। सीएम Nitish Kumar ने गृह विभाग अपने पास ही रखा है। वहीं डिप्टी सीएम tejashwi yadav के पास स्वास्थ्य समेत कुल चार विभाग रहेंगे। Tej Pratap यादव को इस बार वन एवं पर्यावरण विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। आज मंत्रिमंडल का विस्तार और आज ही विभागों का बंटवारा, लेकिन tejashwi yadav की भूमिका काफी दमदार नजर आ रही है।
देखिए, ये जो सरकार बनी है और जितनी संख्या में मंत्रियों ने शपथ आज ली है, इससे कहा जा सकता है कि ताज नीतीश का और राज तेजस्वी का। और ये बहुत ही, इसको आप कह सकते हैं कि Nitish Kumar के लिए और tejashwi yadav के लिए कुछ प्रॉब्लम्स खड़े करने वाले बंटवारे हुए मंत्रिमंडल के। चार जेडीयू के विधायक वो नाराज बताए जा रहे हैं। नाराज इसलिए बताए जा रहे हैं कि उनको लगा कि भाई वो मंत्री बन सकते हैं, लेकिन Nitish Kumar ने नहीं बनाया। एक और बड़े नेता नाराज नजर आ रहे हैं, उन्होंने तो पटना ही छोड़ के वो दिल्ली आ गए, उपेंद्र कुशवाहा, जो इस पूरे गठबंधन के एक बहुत बड़े, इसको कह सकते हैं कि की प्लेयर थे। वो शुरुआत से ये चाह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के आरजेडी के साथ जाया जाए, उसके लिए वो मुखर भी थे।
ललन सिंह और उपेंद्र कुशवाहा ही मीडिया में उन्होंने कमाल संभाल रखी थी। अब जब उनको मंत्री पद नहीं दिया गया तो लोग आश्चर्यचकित हैं। मंत्री पद इसलिए नहीं दिया गया कि बाकी के जो कुशवाहा लीडर्स हैं उन्होंने कहा कि कोई भी कुशवाहा बन जाए, उपेंद्र कुशवाहा नहीं बनना चाहिए मंत्री, और इसलिए Nitish Kumar वो उन्हें मंत्री नहीं बनाए, वो रूठ के चले गए। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग बात जो आरजेडी से जुड़ी हुई है कि तेजस्वी के बड़े भाई Tej Pratap यादव वो शपथ ग्रहण के बाद रूठ के चले गए घर, चुपचाप, बिना कोई बयान दिए हुए, बिना वो नाराज इस बात से लेकर के है कि हमें बिल्कुल इग्नोर कर दिया गया। वहां पे उनको ऐसा मंत्रालय <laughs> दिया गया है जिसमें वो कुछ कर ही नहीं सकते और बहुत ही जिसको कह सकते हैं कि यूजलेस सा मंत्रालय उनको दे दिया गया है, वन और पर्यावरण, वो उसमें क्या होना है बिहार के अंदर में, तो वो उनको लग रहा है कि उनके साथ धोखा हो गया। अब जो सबसे बड़ी खबर इस पूरे मंत्रिमंडल में और डिपार्टमेंट के बंटवारे को लेकर के है कि tejashwi yadav और आरजेडी के जो सलाहकार हैं वो लोग लगातार शुरू से इस बात पे आमदा थे कि उनको वित्त और गृह मंत्रालय आरजेडी को मिले, लेकिन लालू यादव, सोनिया गांधी और Nitish Kumar की जो बैठक हुई, जो आपस में तालमेल बना, जो बातचीत हुई, उसमें ये कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला तैयार हुआ। वो इसलिए तैयार हुआ कि तीनों में एक राय थी कि किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर करना है। लेकिन अब ये बंटवारे तो हो गए, लेकिन Nitish Kumar की समस्या ये है कि कल वहां पे लॉ एंड ऑर्डर का कोई भी सिचुएशन खड़ा होगा तो मालूम चलेगा कि हर चीज के लिए Nitish Kumar को दोषी ठहराया जाएगा, उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जाएगी और Nitish Kumar की मुसीबत ये होगी कि वो इन अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई भी नहीं कर पाएंगे।
जी, आज की दूसरी खबर Kashmir में एक और टारगेट किलिंग से जुड़ी हुई। Kashmir में गैर मुस्लिमों को निशाना बनाने का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। एक बार फिर Jammu Kashmir के शोपियां में आतंकियों ने दो कश्मीरी पंडित भाइयों को गोली मार दी। फायरिंग में सुनील कुमार भट्ट की मौत हो गई, जबकि उनके भाई गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। उन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। आतंकियों ने कश्मीरी पंडित भाइयों पर सेब के बागान में गोलियां बरसाई है। एक बार फिर से Jammu Kashmir से टारगेट किलिंग की खबर, कब लगेगा इसमें पूर्ण विराम?
देखिए, एक बात समझने की है इसमें कि आप या कोई भी सरकार, इवन आप हर जगह चप्पे चप्पे पे आप मिलिट्री भी खड़ा कर दें, फिर भी आप हर इंडिविजुअल को सिक्योरिटी कहीं भी नहीं दे सकते।
समस्या हमला करने वाला कौन है, किस मानसिकता से वो वहां हमला कर रहा है। दरअसल ये उस सोच, उस इस्लाम के उस कट्टरपंथी सोच का नतीजा है जिसमें कुछ आतंकी संगठनों ने, जिहादियों ने Kashmir को दारुल इस्लाम समझ बैठे हैं। उनको लगता है कि सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों का ही अधिकार Kashmir की वादियों पे है और जो कोई भी दूसरे धर्म का वहां रहता है वो वहां पे इलीगली ऑक्यूपाई कर रहा है उस जगह को, और इसलिए ये हमले हो रहे हैं। अब देखना यह है कि जो तमाम विपक्षी पार्टियां हैं जो सेकुलरिज्म के नाम पे राजनीति का धंधा में धंधा करती हैं, उन लोगों की तरफ से इसका कोई कंडेम करने वाला कोई सामने आता है या नहीं आता है। आर्टिकल 370 हटा जरूर है, लेकिन वो जो इस्लामिक कट्टरपंथियों की जो पकड़ है, जो उनका जो विचार है, उनके जो उनका जो घृणा है देश के प्रति, हिंदुओं के प्रति, वो अभी खत्म नहीं हुआ है। ये पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिज्म जब तक Kashmir में रहेगा, हिंदू सुरक्षित नहीं रहेंगे।
जी, आज की तीसरी खबर ममता बनर्जी के खासम खास जेल में बंद Anubrata Mandal से जुड़ी हुई। गौ तस्करी के आरोप में तृणमूल कांग्रेस के जिला अध्यक्ष Anubrata Mandal फिलहाल सीबीआई हिरासत में है और अब सीबीआई के निशाने पर Anubrata Mandal की बेटी सुकन्या है। Anubrata Mandal की बेटी के नाम पर जमीन के छह कागजात और बैंक अकाउंट पर सीबीआई की नजर है, जिससे सीबीआई पूछताछ करेगी। तो वहीं दूसरी तरफ Anubrata Mandal के समर्थन में ममता बनर्जी मैदान में उतर आई है। Mamata Banerjee भ्रष्टाचार का समर्थन कर रही है, उधर सीबीआई एक के बाद एक खुलासे कर रही है। अब Anubrata Mandal की बेटी सीबीआई के रडार में है।
ये बड़ा आश्चर्यजनक पहलू है ममता बनर्जी की राजनीति का कि पार्थो चटर्जी पकड़े जाते हैं, आपने हाथ खींच लिया। Abhishek Banerjee no tolerance to corruption इस तरह की मुहिम छेड़ देते हैं, लेकिन Anubrata Mandal में ऐसी क्या बात है कि ममता बनर्जी सीधे उसके बचाव में नहीं, उसके समर्थन में खड़ी हो जाती है। वो कह रही है कि केस्टो ने कुछ नहीं किया। केस्टो वो बुलाती है Anubrata Mandal को कि केस्टो तूने कुछ किया ही नहीं, वो तो बड़ा भला आदमी है, मैंने उसको मंत्री बनाने का ऑफर दिया, उसने मना कर दिया, मैंने उसे एमपी बनने का मौका दिया, उसने मना कर दिया, हम तो उसे राज्यसभा भी भेजने वाले थे, फिर भी उसने मना कर, ये तो संत पुरुष है और उसको जबरदस्ती इस तरीके से तंग किया जा रहा है। फिर वही सेंट्रल एजेंसियों के खिलाफ। तो ममता बनर्जी के इस दोहरे रवैये को समझना जरूरी है।
पार्थ चटर्जी पकड़े गए और उनका जो नेटवर्क था वो अलग किस्म का है, और ये जो गौ तस्करी में जो नेटवर्क है Anubrata Mandal, ये मुस्लिम व्यापारियों के साथ मिलकर काम करते हैं। ये जो गौ तस्करी का पूरा मसला है उसमें जो इन्वॉल्वमेंट है उसमें मुसलमानों का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है। इस वजह से वोट बैंक पॉलिटिक्स को हिलते हुए ममता बनर्जी ने देखा तो वो Anubrata Mandal के समर्थन में आ खड़ी हुई। लेकिन समर्थन में तो आप खड़ी हो गई, आप क्लीन चिट दे रही हैं जिस तरह से केजरीवाल देता रहता है अपने नेताओं को, लेकिन अब इसका क्या करें जो उनकी बेटी, उसके ड्राइवर, उनके रिश्तेदार, उनके घर में काम करने वाले नौकरों के आय से अधिक संपत्ति का मसला और जो सबूत मिल रहे हैं, Mamata Banerjee दोनों ही तरफ से चित और पट दोनों ही अपने हिसाब से खेल खेलना चाहती हैं, तो इसमें उनको बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है।
जी, आज की चौथी खबर, ड्रग्स फैक्ट्री पर बड़े छापेमारी की। ड्रग्स कारोबारियों के खिलाफ मुंबई एंटी नारकोटिक सेल ने बड़ी कार्रवाई की है। मुंबई एंटी नारकोटिक सेल की वर्ली यूनिट ने गुजरात के भरूच जिले के एक ड्रग फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। टीम ने इस छापेमारी में लगभग 513 किलोग्राम ड्रग्स बरामद किया। इस ड्रग्स की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 1026 करोड़ रुपए बताई जा रही है। इस मामले में एक महिला समेत सात आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। ड्रग्स के इतने बड़े कारोबारियों का भंडाफोड़ हुआ है, कितनी बड़ी कार्रवाई।
देखिए, गुजरात में लगातार हजारों हजार करोड़ रुपए के ड्रग्स की पकड़ धकड़ हो रही है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब साफ है कि ऊपर से जो एंटी ड्रग्स एजेंसियां हैं, जो नारकोटिक्स के खिलाफ कार्रवाई करती हैं, उनको खुली छूट दे दी गई है। ये धंधा बहुत ही गंदा है और इसलिए पहले के ज़माने में इस पे बेरोक टोक वो धंधा कर पाते थे। अब ऐसा लग रहा है कि केंद्र सरकार की तरफ से खुली छूट दे दी गई है इन अधिकारियों को कि किसी भी कीमत पे ड्रग्स के खिलाफ जो है कोई भी कार्रवाई वो स्लो ना पड़े। प्रधानमंत्री कई बार ड्रग्स के खिलाफ मुहिम चलाने की बात वो कर चुके हैं और उसके तहत ही आपने देखा कि किस तरीके से नारकोटिक्स डिपार्टमेंट ने बॉलीवुड हो, मुंबई हो, इवन सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद जिस तरीके से पूरे नेटवर्क को एक्सपोज किया गया, जिस हिसाब से पकड़ धकड़ हो रही है, गुजरात के अंदर जो हजारों करोड़ रुपए के अब तक ड्रग्स को जो पकड़ा गया है, ये एक अच्छा कदम माना जाना चाहिए और इसके ऊपर कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए।
डिपार्टमेंट ने अच्छा काम किया है।
आज की आखिरी खबर चीन के खुफिया जहाज से जुड़ी हुई। चीन का हाई टेक्नोलॉजी वाला जहाज आज Sri Lanka की दक्षिण बंदरगाह हम्बनटोटा पर पहुंच चुका है। इस जहाज को भले ही रिसर्च जहाज का नाम दिया गया, लेकिन इसकी पहचान एक खुफिया जहाज के तौर पर होती है। भारत ने चीनी खुफिया जहाज के हम्बनटोटा पहुंचने को लेकर ऐतराज जताया था, पर जासूसी जहाज की एंट्री कैसे हुई थी आसान, इस पर लगातार सवाल उठ रहे हैं। इस जासूसी जहाज को लेकर क्यों सवाल उठाए जा रहे हैं?
देखिए, ये जो जासूसी जहाज है, दरअसल ये बहुत ही हाईटेक, इसको चीन कहता है कि रिसर्च करने वाला एक जहाज है। दरअसल ये ग्राउंड की मैपिंग करता है अंडर सी, मतलब ये कि जहां से ये गुजरता है, जहां भी ये रुकता है, वहां से करीब साढ़े सात सौ किलोमीटर के एरिया को वो स्टडी कर सकता है, उसके टोपोग्राफी को, उसके समुद्र के अंदर क्या नक्शा है, कहाँ क्या रास्ता है, उसको वो पहचान सकता है। मतलब ये इसका इस्तेमाल कि टारपीडो हो, मिसाइल्स हो, अंडर वाटर जिसको किस तरीके से आप कहाँ अटैक कर सकते हैं, उसकी वो मैपिंग करने में महारत हासिल है। जब Sri Lanka ने पहली बार उसे अनुमति दी, Sri Lanka ऑलरेडी एक आर्थिक विपदा में जूझ रहा है, बहुत सारे कर्ज इसने चीन से ले लिए हैं। यह हम्बनटोटा जहां पे ये रुकेगा वहां ऑलरेडी चीन ने उसके ऊपर कब्जा कर रखा था। अब इसमें दिक्कत क्या है कि जब ये मालूम चला हिंदुस्तान को, तो हिंदुस्तान ने बाकायदा इसका विरोध किया। हिंदुस्तान ने काफ़ी मदद की है Sri Lanka की, तो वो एक टल गया, लेकिन फिर ये पाँच दिनों के लिए हम्बनटोटा में रुका रहेगा। Sri Lanka की सरकार ये कह रही है कि वो सिर्फ वहाँ पे ऑयल के लिए आया है, वो रिफिलिंग के लिए आया है, उसके बाद फिर वो वापस चला जाएगा। लेकिन चीन की इस हरकत से हिंदुस्तान को सचेत रहने की आवश्यकता है और हिंदुस्तान को चीन के खिलाफ कोई जवाबी कार्रवाई ज़रूर करनी चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनका सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।